नमश्कार स्ट्रीट बज में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ पूजा वर्णा में भी आग लग लगी जिसके बाद लाखो की संपत्ती को जल कर खाक हो गई वहीं मौके पर पहुँचे तीन दमकल की गारियों ने आग को बुजाने की कवायत शुरू की जिसके बाद करी मुल्क सक्कत की बाद आग पर काबो पाया गया पटना की ट्रांसपोर्ट नगर में नीजी गोदाम में खादापुर्टी परधिकारी की चापएमारी नीजी गोदाम में सरकारी अनाज होने की शक में गोदाम को किया गया था सील पटना सिटी से बड़ी खबर सामने आई जहां अगम कुवा थाना शेतर के ट्रांस्पोर्ट नगर में खादा पुट्टी के पदाधकारियों ने एक नीजी गोदाम में चापे मारी की पदाधकारी मनोज कुमारों और खुमारी अंजू को गुप सुचना में लिक थी कि ट्रांस्पोर्ट नगर के एक नीजी गोदाम में राज खाद निगम के जो सरकारी अनाज होती है वे एक नीजी गोदाम में स्टॉक किया जा रहा है जब पताधिकारी पहुँचे तो गोदाम का ताला बंद पाया लेकिन उस गोदाम की बाहर चाबल गिरा हुआ पाया हाला कि दोनों पताधिकारी ने गोदाम को सील कर दिया है गया शहर के विश्णूपा थानाचेत में बीती शाम नीदान होस्पिटल के अस्पताल प्रबंधक के साथ बदमाशों ने मारफीट किया बदमाश लॉकडाउन के उलंखन करके पुलिस से बचने के लिए अस्पताल में शरण नहीं देने पर अस्पताल प्रबंधक के साथ मारफीट किया अस्पताल प्रवंदक ने इसकी शिकायद पुलिस से की है लेकिन पुलिस अभी तक ना कारवाई कर रही है और ना ही है फायर दच किया है कि कर ना की है क्ब करावट में यहां पे कुछ लोग जो थे वह थाना का गारी देख कर कि भागा-भागी करने लगहे जिस के करण हम लोगों । यहां पे हाश्पिटल में भुसने का प्रियास किया तो हम लोग नीचे ही खड़े थे हम लोग उने मना किया कि यहाँ पर जूटका भीड नहीं लगाई है तो लोकल ही यहाँ पर के लड़के थे जिसमें एक का नाम फेकू है एक का नाम सहंसा है एक नियास था और उसके साथ और आट-डस लोग थे जिन लोगों ने मना करने के बावजूद फिर हातावाएं किया और अंगावाद में मामली विवाद में दो परोशियों की बीच हुई मारपीर की घटा में तीन महिला समेथ कुल छे लोग घायर हो गए घट नाम मुसफिल खाना शेतर के कुंडा गाउं की है सबी घायलों को ततकाल और अंगावाद सदर अस्पताल लाया गया जहावश्यक इलाज के बाद दो की हालत गंभीर देखते वे चिकित्सकों ने बहतर इलाज के लिए उन्हें का यारेफर कर दिया और अंगावाद में लॉकडाउन का उलंगन करके आरोपो में दाउद नगर वजार की दो दुकानों को जहां सील कर दिया गया वहीं तीन दुकानदारों को गिरफतार भी कर लिया गया SBO अनुपम कुमारी ने बताया कि लॉकडाउन के प्रवधानों के मुताविक जिन दुकानों को नहीं खोलना था उन्हीं दुकानों को खोला गया है जिसके बाद या कारवाई की गई है काफी कस्टमर थे ये प्रसासन की गाड़ी को देख करके कस्टमर को अंदर ही बंद करके दुकान बंद करके भाग गये ये काफी गलत बात है इससे कस्टमर की जान भी जा सकती है इसका ख्याल दुकंदारों को रखना चाहिए जो हमारे कोरोना समय में दुकानों को बंद किया गया है वो इसलिए किया गया है कि लोगों की भीड को दूर किया जा सके लेकिन इसको कुछ दुकांदार जो हट धर्मी है वो नहीं मान रहे हैं भगवान चितरगुप्ट के जैनती के अफसर पर मुजफर पुर जिले के बैरिया लाला टोला स्थित लक्ष्मी नारायन मंदिर में श्री चितरगुप्ट परिवार बैरिया के ओर से विधिवत पूजा अर्शना की गई सास्त्रों के अनुसार भगवान चितरगुप्ट की उत्पत्ती वैसाक मा के शुक्ल पक्ष की सब्तमी तिथी को हुई थी चितरगुप्ट महराज कायस लोगों के इस देव माने जाते हैं इसलिए उनकी जैनती को खास तोर पर कायस समाज में ज्यादा प्रचरित है कोरोना के कारण इस साल भी चितरगुप्ट चैनती पेहद सादगी पुर्ण धंक से मनाई गई खास बात ये रही कि चितरगुप्ट भगवान की पूजा बिहार राज में पहली बार मुझाफरपुट के बैरिया में किया गया ये बैसाख माह में हमारी चितरगुप्ट महाराज सत्मी के रोज प्रकट हुए थे आज ही के दिन प्रकटी करन हुआ मतलब ब्रहमाजी के पुरे सब्कुर्ण शरीर से इनका प्रकट जो हुए इसी तिथी को हुए थे इसलिए ये लोग बहुत लोग जहानवान में कुरोणा महा मारी के संक्रमन को रोकने के लिए सरकार द्वारा लगाए गए लॉक्डाउन को लेकर पुलिस ने काफी सक्त कदम उठाया है पुलिस अधिक शक दीपक रंजन के निर्देशा नहुसार नगर थाना प्रभारी अपने डलबल के साथ अरवल मोर फिदा हुसेन मोर और कारगील चौक राज़ा बजार स्टेशन भागीरत बीगा मलहचक मोर काकों के पास सभी जगव सगन तलासी अभियान चलाए जिसमें स सरकारी गाइडलाइन का पार्ट भी पढ़ाया गया है भारत सरकार प्रधानमेंटरी नेदनी मोदी के अवाहन को डागघर करेगा सच गाउन तो कोरोना किसी भी स्थिदी में ना फैले इसके लिए डाक विभाग द्वारा पहल की गई है अनिल कुमार चीफ पोस्ट जनरल ने वुद्वार को पार्ग नवादा डागघर और प्रधान डागघर से दस डाकिया रत की रवानगी की है शहर छेत्र एवं गाउं के छेत्र में लोगों को जागरू किया जाएगा जगा पर बैनर रोडिंग के द्वारा कोरोना से कैसे बचा जाए जागरू किया तो क्या क्या उपाय करे और जो हमारे चिकित्सकों पर अतरिक्त लोड है उसे डाग विभाग कैसे काम कर सकता है फिलाल इतना ही ऐसे तमाम खबरों के लिए स्पीटबस की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन दबाना पिरकुल ना कूले नमस्कार